हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका सरकारी रिजल्ट एंड एग्जाम में। तो लीजिए हाजिर हैं आपके लिए वन विभाग से संबंधित जो भर्ती की अपडेट आई है उसकी यह वीडियो लेकर। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक जरूर करें। हम आपके लिए हर छोटी बड़ी अपडेट लेकर आते रहते हैं, तो आप इतना तो कर ही सकते हैं। तो दोस्तों आज 9 अप्रैल 2021 को हिमाचल प्रदेश में कैबिनेट की मीटिंग रखी गई, जिसमें फिर जिसमें सबसे पहले तो जो हिमाचल प्रदेश के शैक्षणिक संस्थान है उनको 15 अप्रैल से 21 अप्रैल तक बंद रखने का निर्णय लिया गया है। यह तिथि बढ़ा दी गई है। इसके साथ ही एक अहम जो स्वीकृति प्रदान हुई है वो हुई है हिमाचल प्रदेश के फॉरेस्ट गार्ड के भर्ती को लेकर। जी हाँ, सीएम जय जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में हुई बैठक में विभिन्न विभागों में, मतलब कई विभागों में तीन सौ चौरासी पदों को भरने को लेकर मंजूरी प्रदान की गई है। इसमें डायरेक्ट भर्ती के माध्यम से कॉन्ट्रैक्ट बेस पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में वन रक्षकों यानी कि फॉरेस्ट गार्ड्स के 311 पदों को भरने का निर्णय लिया गया है। यानी कि यह निर्णय लिया जा चुका है। भर्ती कभी भी शुरू हो सकती है, भर्ती की प्रक्रिया को लेकर कभी भी नोटिफिकेशन इशू हो सकती है। यानी कि ये तो तय हो चुका है कि ये जो 311 पोस्ट है वो भरी जाएंगी, हाल ही में भरी जाएंगी या थोड़ा लेट भरी जाएंगी, लेकिन ये भरी जाएंगी। इसके लिए कैंडिडेट्स को तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। इस वर्ष की, इसी वर्ष की 2021 की 9 मा-, मार्च की बैठक में भी जो है एक सौ तेरह, एक सौ तेरह पदों को फॉरेस्ट गार्ड के स्वीकृति दी गई है, लेकिन साथ में अभी इनको बढ़ाकर 311 कर दिया गया है। साथ ही डायरेक्ट भर्ती के माध्यम से जो है हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग के थ्रू कृषि विभाग में, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में कॉन्ट्रैक्ट बेस पर कृषि विकास अधिकारियों, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर्स के पद, 25 पदों को भरने का निर्णय लिया गया है। मैं जानता हूं दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में लाखों ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो किसी न किसी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, किसी न किसी सरकारी नौकरी के लिए कोचिंग ले रहे हैं और दिन रात भर्ती के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए अहम खबर है। ये कब यह एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन इशू नहीं, नहीं हुई है, लेकिन यह एक हिंट है उन लोगों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, यह एक गुड न्यूज़ है उन लोगों के लिए जो उम्मीद और कर रहे थे, जो इंतज़ार कर रहे थे किसी नौकरी का, फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती का। तो दोस्तों काफ़ी पद है, 311 पद भरे जाने हैं, तो अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए। आपके लिए गुड लक है, बेस्ट ऑफ लक है और हमारी तरफ से गुड विशेष सभी कैंडिडेट्स के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों हम आपके लिए बड़ी मेहनत करते हैं, बहुत जगह से, बहुत सोशल प्लेटफॉर्म से छान छान के ये खबरें लेके आते हैं, फिर इनको वीडियो बनाकर आपके सामने पेश करते हैं। इसीलिए पेश करते हैं ताकि कैंडिडेट्स का भला हो सके, उनके, उनके पास जो न्यूज़ बहुत लेट पहुंचती है वो टाइमली पहुंच सके और टाइम से तैयारी शुरू कर सके। तो दोस्तों लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।